FYBCOM business communication semester 2 के मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस और मोस्ट लाइकली क्वेश्चंस जो यूनिवर्सिटी के पेपर में पूछा जा सकता है, इस वीडियो में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। साथ में मैं पेपर पैटर्न और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पेपर भी जो है आपके साथ डिस्कस करूंगा, जिससे आप अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकते हो। प्लस आपको एक आइडिया और ओवरऑल व्यू मिल जाएगा कि आपको किस तरीके से जो है Business Communication Semester 2 का जो सिलेबस है वो किस तरीके से आपको पढ़ना है और कितना पढ़ना है। अगर आपको सिर्फ पास होना है तो फिर वो कितना पढ़ना है, और अगर आप अच्छे मार्क्स स्कोर करना चाहते हैं तो कितना पढ़ना है, तो डिटेल में हम लोग डिस्कस करेंगे। इसके पहले जो है हमने इन्वायरमेंटल स्टडीज़ के ऊपर और फिर जो है फाउंडेशन कोर्स के ऊपर वीडियोस बनाए हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा या वीडियो का प्लेलिस्ट चेक कर लीजिएगा, ठीक है। अगर आप पास होना चाहते हैं तो हमने आप सभी लोगों के लिए एक कोर्स क्रिएट किया है जहां पे हम मिनिमम नोट्स प्रोवाइड कर रहे हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पेपर प्रोवाइड कर रहे हैं और ये जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है उसके वीडियो लेक्चर्स हम प्रोवाइड कर रहे हैं। तो मेक श्योर आप जो है कोर्स ज्वाइन कर लेना। एक मिनिमम फीस है, एक केटी का पेपर सब्जेक्ट्स का जो होता है फीस, उससे भी कम फीस में है, तो आप ज्वाइन कर लीजिएगा। क्योंकि आपको भी पता है कि अगर आपके सब्जेक्ट्स में एक केटी लगता है, मतलब एक भी सब्जेक्ट्स में केटी लगता है, तो वो पूरा साल जो है आपको उसका लाइक जब तक ग्रेजुएशन नहीं होता तब तक आपको उसका प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है। एग्ज़ाम फॉर्म भरो, फिर एग्ज़ाम देने जाओ, कब हॉल टिकट आएगा, बहुत सारे क्वेरीज। इसीलिए जो है आप अच्छे से अभी से पढ़ना स्टार्ट करें। जो है लेक्चर्स और नोट्स हम लोग अपडेट कर रहे हैं ऐप पे, वहाँ पे कुछ लेक्चर्स भी अपडेट होंगे डिफरेंट सब्जेक्ट्स के, ठीक है। तो मेक श्योर ज्वाइन करना। जैसे इसमें जो है लेटेस्ट क्वेश्चन नंबर 4 में पूछता है 20 मार्क के लिए, तो कुछ लेटेस्ट भी जो है उस कोर्स में ऐड होंगे, तो मेक श्योर ज्वाइन कर लेना, ठीक है। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में वीडियो के नीचे दे दूंगा, देख लीजिएगा, ठीक है। या आप हमें व्हाट्सअप भी कर सकते हैं nine three two four six four six two three four two three four exactly ये नंबर है। इस नंबर पे जो है आप हमें मैसेज भी कर सकते हैं, ठीक है। कुछ रहेगा तो मैं आपको लिंक शेयर कर दूंगा, ठीक है। चलिए, अब आपका जो है ये जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस है वो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस मैंने पेपर पैटर्न के हिसाब से डिस्कस किया है, मतलब बनाया है, और उसी के हिसाब से हम डिस्कस करेंगे। और फिर लास्ट में IDOL के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पेपर जो है वो हम लोग डिस्कस करेंगे। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 1 जो होता है वो कितने मार्क का होता है? 10 मार्क्स का होता है। कितने मार्क का होता है? 10 मार्क्स का होता है। 10 मार्क्स में से 5 मार्क्स जो है ये डिवाइड होता है। फिर उसके बाद जो है 10 मार्क, ये 10 मार्क्स का होता है। उसके बाद फिर क्वेश्चन नंबर 1 का जो बी होता है वो कितने मार्क्स का होता है? 5 मार्क्स का होता है, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर 1 है, ठीक है। फिर उसके बाद जो आता है वो क्वेश्चन नंबर 2 आता है।
अच्छा, क्वेश्चन नंबर जो टू है, अच्छा क्वेश्चन नंबर वन के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इसमें देखो बहुत सारे मैंने मेंशन किए हैं, और IDOL के जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पेपर अभी हम लोग देखेंगे तो उसमें कुछ क्वेश्चंस आपको मैच दिख जाएंगे, ठीक है। इसी टाइप के क्वेश्चंस मैक्सिमम पूछते हैं। इसके अलावा अगर कोई दूसरा क्वेश्चन नंबर वन में क्वेश्चन आता है तो उसका भी हम लोग आंसर लिख सकते हैं, क्योंकि ये लॉन्ग आंसर्स जो हम लोग पढ़ेंगे ना, शॉर्ट नोट्स और लॉन्ग आंसर्स, उसमें से ही कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। अब ये शॉर्ट नोट्स के लिए जो है आपको क्या करना है, एनी फोर करना होता है, आपको छः दिया रहता है, और ये यूनिट वन के चैप्टर वन और टू से जो है आप इस पर फोकस कीजिएगा, ठीक है। अभी हम लोग सिलेबस भी देखेंगे तो और अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो ये चैप्टर वन और टू के यूनिट वन से जो है आप कंसिडर कीजिएगा कि यहाँ से पूछता है किस टाइप के क्वेश्चन, जैसे अप्रेजल इंटरव्यू है, फिर W S P techniques, conducting an interview, grievances interview है, एडवांटेज डिसएडवांटेज ऑफ मीटिंग है, वेबिनार्स है, participants in meeting, group dynamic, ये सारे क्वेश्चन जो है आपको शॉर्ट नोट्स के लिए पूछे जा सकते हैं, ठीक है। अभी ये ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बेस के ऊपर हम लोग क्या करेंगे, पेपर्स भी देखेंगे तो हमको और अच्छे से आइडिया मिल जाएगा, ठीक है। लॉन्ग आंसर्स अगर आप देखोगे तो ये जो है यूनिट वन थ्री, ठीक है, ये फोर्थ चैप्टर, इस पे आप जो है फोकस कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए कॉन्फ्रेंस क्या है, उसके एडवांटेज डिसएडवांटेज, फिर preparations to be made holding conference, फिर committee and discussion advantage of committee, फिर कमेटी उसका जो डिफरेंट कमेटीज़ है कैसे वो कंट्रीब्यूशन करती है ऑर्गेनाइजेशन को, importance types of committee. Basically ये वर्ड कीवर्ड देखो कमेटी, इसके ऊपर जो भी क्वेश्चंस एडवांटेज डिसएडवांटेज या पूरा ओवरऑल जनरल आप इसको समझ लीजिए, फिर आप आंसर्स आराम से लिख सकते हैं, ठीक है। आप खुद का ओन आंसर भी लिख सकते हैं, ठीक है। Define public relation, discuss various measures for promoting internal public relation, ये जो है पब्लिक रिलेशन के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन है क्या। तो जैसे मैंने आपको बताया कि जैसे मान लीजिए पब्लिक रिलेशन क्वेश्चन नंबर वन में पूछ सकता है, यहाँ पे लिख लेगा पब्लिक रिलेशन, तो आप अगर लॉन्ग आंसर्स करते हो तो यहाँ पे क्वेश्चंस कवर हो जाते हैं। तो ये कुछ क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू के लिए, क्वेश्चन नंबर थ्री के लिए और क्वेश्चन नंबर फोर। अब यहाँ तक अगर आप वीडियो देख रहे हो तो आपके लिए विन विन सिचुएशन है। देखो यूट्यूब पे मैक्सिमम स्टूडेंट वीडियोस पूरा नहीं देखते हैं, ठीक है। आप देख रहे हो मतलब you are lucky now I am going to tell you, like question number four जो है वो कितने मार्क्स का है, बीस मार्क का। और मैं बोलता हूँ कि आपको सबसे जो आसान जो होता है, ठीक है, जो सबसे इजी जो अगर होता है वो होता है कि यहाँ पे आपको लेटर्स लिखना। ये बीस मार्क में से मैं पंद्रह मार्क्स का गारंटी देता हूँ, आप इजीली स्कोर करोगे, ठीक है। इसीलिए जैसे आरटीआई का query, letter of consumer redressal, sales promotion और कंप्लेंट डेट, ये चारों लेटर्स के ऊपर मैं मेरे ऐप पे कोर्स में जो बनाया हूँ वो कोर्स के अंदर मैं ये वीडियोस डालूंगा।
तो ये वीडियो देख लीजिएगा। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने के बाद वहाँ पे ज्वाइन कर लेना, ठीक है। फिर आपको ये लेक्चर्स यहाँ पे अपडेट होते जाएंगे एक एक दो दो दिन के अंदर, ठीक है। तो ये लेटर्स अगर आपने कर लिया तो पंद्रह मार्क्स आपका सिक्योर्ड हो गया। बाद में जो है जैसे क्वेश्चन नंबर वन में क्या होता है, ऑब्जेक्टिव्स टाइप क्वेश्चंस भी पूछते हैं, ठीक है। अगर आप पेपर देखोगे तो पहले के ऐसा पूछा जाता था, बट अभी के वक्त में ऑब्जेक्टिव्स टाइप के भी क्वेश्चंस रहते हैं, ठीक है। तो वहाँ से आपके पाँच मार्क्स स्कोर हो जाएंगे, तो बीस मार्क्स हो गए। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स, ये एजेंडा नोटिस कैसे प्रिपेयर बनाते हैं, दस मार्क का, जिसमें declaration of dividend, appointment of auditor, ये अपॉइंटमेंट के ऊपर आता ही है क्वेश्चन। तो यहाँ से आपके दस मार्क्स के में से मैं बोलता हूँ फाइव मार्क्स आप स्कोर करोगे, ठीक है। ये दस मिनट का लेक्चर, टेन मिनट्स जो लेक्चर रहेगा वो टेन मिनट्स का आपका पूरा ये कवर कर देगा, ठीक है। मतलब अगर आप कोर्स ज्वाइन करते हो तो आपका आ, मतलब हम लोग ही एक्चुअली सी हम लोग, मैं इसलिए क्रिएट किया हूँ ताकि जो है क्या होता है सारी चीज़ें हम लोग जैसे नोट्स यहाँ पे यूट्यूब पे नहीं PDF शेयर कर सकता है, ठीक है। तो बहुत सारी चीज़ें जो है वो हम लोग उस ऐप के अंदर डाल के रखें, तो वहाँ पे कैसा होता है कि ईजी होता है स्टूडेंट को सारी चीज़ें एक ही जगह मिल जाने के लिए, उसको ढूंढना नहीं पड़ता है, इसीलिए बनाया। और उसका एक मिनिमम फीस इसलिए रखा क्योंकि उसका साल भर का कॉस्ट अगर आप देखोगे कोई भी ऐप का मेंटेनेंस बहुत ज़्यादा होता है, तो उसके लिए जो है एक मिनिमम प्राइस रखे हैं, ठीक है। और हमारा जो टाइम है उसका वैल्यू और आपका भी टाइम है, तो उसकी वैल्यू जो है वो डिफाइन करने के लिए बेसिक हम लोग रख दिए। बेसिकली देखेगा तो फ्री के बराबर है, फ्री है कुछ, क्योंकि आप वो उसमें सारे सब्जेक्ट्स का आपको कुछ ना कुछ मिलेंगे मटेरियल, पेपर्स, और क्या चाहिए फिर, ठीक है। तो वो डिक्लेरेशन और अपॉइंटमेंट टेन मार्क्स फाइव मार्क्स का कवर हो गया। फिर लास्ट में जो क्वेश्चन नंबर सेवन आता है वो समरी आता है जो आप आराम से इजीली लिख सकते हो, ठीक है। तो अगर आपको पास होना है तो सबसे ज़्यादा फोकस आपको क्वेश्चन नंबर फोर पे देना पड़ेगा and question number two three, question number two three four अगर आपने दे दिया तो आप आराम से सिक्सटी प्लस स्कोर करोगे पास, आराम से आप पास हो जाओगे। और ऐसा होगा ही नहीं कि आपके मार्क्स कम आए, आप बहुत अच्छे मार्क्स स्कोर करोगे, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे, ठीक है। उम्मीद करता हूँ कि आपको एक आइडिया लग गया रहेगा। ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे Business Communication Semester 2 के लिए, जिसमें क्वेश्चन नंबर वन में ऑब्जेक्टिव्स टाइप के क्वेश्चन, मैच the fair ये पूछता है, फिर शॉर्ट नोट्स, फिर लॉन्ग आंसर्स, फिर लेटर्स, ठीक है। ये इसमें ये मैक्सिमम जो चीज़ें हैं ये आपके बुक में भी दी रहेगी, इस पर ज़्यादा आपको करके क्या करना, फोकस करना है। इसमें क्वेश्चंस अगर आपको देखना है किस टाइप के क्वेश्चंस आएंगे तो मैं आपको पेपर्स जब अभी डिस्कस करूंगा तो उसमें जो है आपको दिखा दूंगा इसमें किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ गया रहेगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कहाँ पे आपको फोकस करना है, क्वेश्चन नंबर टू में और क्वेश्चन नंबर थ्री में कौन से क्वेश्चंस और क्वेश्चन नंबर फोर में, ठीक है। अब हम लोग क्या करते हैं, प्रीवियस ईयर का पेपर देख लेते हैं ताकि आपको और अच्छे से आइडिया मिल जाए। देखो अब ये जो पेपर है इसको मैं थोड़ा जूम करता हूँ, अगर आप पेपर देखोगे तो ये देखो बीकॉम का पेपर है, ठीक है।
बीकॉम का पेपर बिजनेस कम्युनिकेशन 2 है यहाँ पे, और ये I guess previous year के ही पेपर है। प्रीवियस ईयर के पेपर में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जो 10 मार्क का मैं बता रहा था आपको, ये 10 मार्क का यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक्स पूछ लिया। बताओ इससे ईजी क्या हो सकता है, इससे आसान क्या ही हो सकता है, आप सोचो, ठीक है। फिर क्वेश्चन नंबर बी में देखो 5 मार्क के पूछा मैच द फेयर, सबसे ईजी है, सबसे आसान है। फिर उसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर 2, मैंने बताया था क्वेश्चन नंबर 2 में जो advantage of meeting, appraisal, interview selection, जो जो मैंने क्वेश्चन बताया है वही वही क्वेश्चन आया है। अपने को 4 क्वेश्चंस करना है, 20 मार्क अपने आ गया, अपने को बीस, 20 में से 15 लिखा तो भी आ जाएगा, ठीक है। इन सब के आंसर्स अगर चाहिए तो उसके लिए नोट्स मैं प्रोवाइड करूंगा, एक बेसिक थोड़ा सा नोट्स है जिससे आपको आइडिया मिल जाएगा, ठीक है। फिर भी अगर आप कोर्स ज्वाइन करते हो, कुछ आपको इशू आता है, कुछ नोट्स चाहिए तो आप हमें डायरेक्टली कॉन्टेक्ट कर सकते हो, ठीक है। वहाँ ऐप के अंदर सिस्टम दिया है, उस सिस्टम के अंदर जो है मैसेज कर सकते हो, ठीक है। और स्क्रीनशॉट शेयर करके जो है आप मुझे कोर्स का कि भाई आपने बाय किया है वो स्क्रीनशॉट जो है शेयर करके आप मुझे इस नंबर पे पूछ सकते हैं। स्क्रीनशॉट शेयर करके जो है आप हमसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। फिर उसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर 3 आया। अगेन मैं क्वेश्चन नंबर 3 में जो बताया था कमेटी के ऊपर क्वेश्चन आया है, ठीक है, पब्लिक रिलेशन के ऊपर क्वेश्चन आया, कहीं बाहर से आया नहीं, ऐसा लग रहा है कि सेम जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वही पूछ, उसी टाइप का ही पूछेगा, कहीं इधर बाहर से नहीं पूछेगा, सिर्फ क्वेश्चन घुमा के पूछेगा, बस याद रखिएगा, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर 4 देखो, जैसे मैंने बता रहा था लेटर लिखना है, यहाँ पे you want क्या है, you want to have your new house completely renovated, write a letter to the Pooja home decors and asking them submit the estimation cost. अब यहाँ पे आपको लेटर लिखना है कि भाई कॉस्ट सबमिशन करने के लिए, भाई एक, एक तरीके का कोटेशन के लिए। Draft a sales letter promote, देखो सेल्स लेटर आ गया। You have to send money, क्या है, you have sent a money of rupees 15,000 from Pune to Bangalore about 2 month back, yet it has been received. आपको आरटीआई का लेटर लिखना है, ठीक है, निगलिजेंस ऑफ पोस्टल्स। फिर इसके में क्वेश्चन नंबर 4 में बजाज अप्लायंस, ओके रिप्लेस, यहाँ पे जो है कंप्लेन, बेसिकली कंप्लेन है कि भाई क्वेश्चन नंबर 4 में बेसिकली कंप्लेन है जहाँ पे आपको रिप्लेसमेंट करने के लिए बोला जा रहा है। तो और ग्रीवांसेस का लेटर, अच्छा इसमें से अपने को लेटर कितना करना होता है, 4 लेटर करना होता है। देखो यहाँ पे एनी 4, तो एनी 4 में से कितना ईजी, सबसे ईजी सबसे आसान ही है, ठीक है। इसका नोट्स भी जो है डिस्क्रिप्शन में मैं ऐड कर दूंगा, चेक कर लीजिएगा, ठीक है, लेटर्स के। उसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर 5। तो क्वेश्चन नंबर 5 में जो है आपको क्या प्रिपेयर करना है, रिपोर्ट प्रिपेयर करना है। Prepare reports of celebration annual college day, सबसे आसान है, कुछ भी लिख दो भाई, टेंथ से हम लोग करते हैं, टेंथ ट्वेल्थ, फिर डिग्री में भी बहुत बार जो है अगर देखोगे आप रिपोर्ट्स प्रिपेयर करते हैं तो एक पैराग्राफ टाइप का जो है लिखना होता है, आपको रिपोर्ट्स प्रिपेयर करना होता है। Chetna college Bandra has appointed the committee look declining others, prepare a report to submit the principal. यहाँ पे भी रिपोर्ट प्रिपेयर करना है, एकदम ईजी है, 10 मार्क का, एनी वन, कोई दोनों में से कोई एक ही करना है, सबसे आसान है। फिर उसके बाद क्वेश्चन नंबर 5 का भी अगर आप देखोगे तो एनुअल मीटिंग हो रहा है, तो यहाँ पे अपॉइंटमेंट लेटर मैनेजर का और इलेक्शन ऑफ सेक्रेटरी, तो ये भी सबसे ईजी है।
ये इजी इसलिए मैं बोल रहा हूँ क्योंकि आपने सिलेबस नहीं देखा, मैंने सिलेबस देखा इसके लिए मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है, बुक्स का तो आप आसानी से इजीली कर सकते हो, ठीक है, कोई इसमें इशू नहीं। लास्ट में जो है समरी रहता है पाँच मार्क का, जो इसका आप आराम से इजीली जो है समरी लिख सकते हो, ठीक है। यहाँ पे लिखा भी रहेगा क्वेश्चन स्टार्टिंग में समराइज द पैसेज, इसी पैसेज को पढ़ो और इस पैसेज को क्या करो, इसी में से सेंटेंस उठा उठा के एक पैराग्राफ बना के लिख दो, पाँच में से कम से कम दो तीन मार्क्स तो मिल जाएगा, ठीक है। तो ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर है दो हज़ार तेईस या दो हज़ार चौबीस का। एक पेपर और मुझे मिला लेकिन ये हिंदी में है, मतलब I guess Marathi में है ये, ठीक है। बाकी एक ही पैसेज वाला ही सिर्फ जो है आ, है, बाकी जो है मराठी में सब है, ठीक है, बाकी इंग्लिश में नहीं है। उसके अलावा जो है पुराना पेपर्स जो है मेरे पास, जैसे ये तो बीए का है, बिजनेस कम्युनिकेशन एस वाई का नहीं, ये देखो पुराना पेपर है, ठीक है, जिसमें क्वेश्चन टाइप अलग अलग पूछता था पहले, ठीक है, ये पुराना पेपर है। तो ये पेपर्स भी जो है मेरे वेबसाइट में मैंने ऐड किया है, जो रेगुलर कॉलेजेस का है, जिसको आप देख के रेफर कर सकते हो। बट अभी थोड़ा पेपर पैटर्न चेंज हुआ है कि स्टार्टिंग में वो ऑब्जेक्टिव्स टाइप पूछ लिए हैं, तो हो सकता है इस साल भी ऑब्जेक्टिव्स टाइप के क्वेश्चंस पूछें, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा। अगर हाँ तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर जरूर करना और कोर्स ज्वाइन कर लेना। आप हमें सपोर्ट करोगे डेफिनेटली श्योर आपका फ़ायदा होगा। एक कुछ ना कुछ तो आपको वैल्यू मिलेगी, आपने कुछ भी पे किया उसका वैल्यू दो गुना तीन गुना आपको ज़रूर मिलेगी, ठीक है। आपको स्टडी में सारी चीज़ों में गाइडेंस में सब चीज़ें जो है हम लोग प्रोवाइड करें, जिससे आप आसानी से जो है ईजिली नॉलेज के साथ आप एग्जाम्स क्लियर करो, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।